नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं Bihari news. दोस्तों, महाराष्ट्र और हरियाणा विधानसभा चुनाव के परिणामों के बाद विधानसभा चुनाव की यह रेलगाड़ी झारखंड पहुंच चुकी है। एक नवंबर को मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने झारखण्ड विधानसभा की इक्यासी सीटों पर होने वाले चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। यह चुनाव पांच चरणों में कराए जाएंगे तथा चुनाव के परिणामों की घोषणा 23 दिसंबर को की जाएगी। चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही प्रदेश में चुनाव आचार संहिता भी लागू हो गई है। 30 नवंबर से शुरू हो रहे झारखण्ड विधानसभा चुनाव के लिए राजनीतिक पार्टियों में जोड़ तोड़ भी शुरू हो चुका है। साथ ही उम्मीदवार भी अपनी स्थिति को भांपते हुए दल बदल के कार्यक्रम में व्यस्त हो चुके हैं। झारखण्ड विधानसभा के लिए होने वाले चुनाव में अगर बन एवं बिगड़ रहे गठबंधनों की बात करें तो भाजपा और ऑल झारखंड स्टूडेंट्स यूनियन यानी आजसू इस बार भी साथ मिलकर चुनाव लड़ते दिख रहे हैं। थोड़ी बहुत सीट चयन को लेकर भाजपा के कुछ नेताओं द्वारा छीटाकशी देखने को जरूर मिली, परंतु लग रहा है कि इससे एनडीए गठबंधन को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हालांकि आपको बता दें कि बिहार में भाजपा के साथ सरकार चला रही JDU यहां पर अकेले चुनाव लड़ रही है। अगर विपक्षी गठबंधन की बात की जाए तो काफी बातचीत के बाद महागठबंधन का स्वरूप तय हो गया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी JMM, कांग्रेस और राजद इस महागठबंधन का हिस्सा होंगे एवं JMM के हेमंत सोरेन इस महागठबंधन के नेता होंगे। एनडीए के खिलाफ बने इस महागठबंधन ने सीट बंटवारे का भी ऐलान कर दिया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा 43 सीट पर, कांग्रेस 31 सीटों पर, तो वहीं राजद 7 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। लोकसभा चुनाव में महागठबंधन के तहत झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी JMM और कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ी पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी की पार्टी झारखंड विकास मोर्चा यानी JVM ने अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। JVM प्रमुख बाबूलाल मरांडी ने गठबंधन पर कहा कि मैंने प्रयास किया कि गठबंधन बना रहे, लेकिन सभी पार्टियों की सीटों को लेकर अपनी अपनी समस्याएं हैं। उन्होंने कहा कि यह छोटा राज्य है, कम सीटें हैं और दावेदार अधिक, ऐसे में गठबंधन संभव होता नहीं दिख रहा था। इसके बाद हमने एकला चलो रे की राह अपनाते हुए अकेले ही चुनाव लड़ने का फैसला किया है। हालांकि चुनाव बाद सरकार बनाने में गठबंधनों में शामिल होने पर उन्होंने कुछ नहीं कहा, यानी वे चुनाव बाद सरकार में शामिल होने के लिए अपने सारे पत्ते खुले रखना चाहते हैं। JVM के महागठबंधन से निकलने के बाद एनडीए के खिलाफ अब JMM, कांग्रेस और राजद के बीच बने महागठबंधन निश्चित तौर पर भाजपा के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि आपको बता दें कि राज्य की कई ऐसी सीटें हैं जहां पिछले बार भाजपा 5000 से भी कम वोटों से जीती थी। झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद के मिल जाने और साथ चुनाव लड़ने से वो उन सीटों पर एनडीए को कड़ी टक्कर तो देगी ही, उन सीटों पर जीत भी सकती है। पांच चरणों में होने वाले इस विधानसभा चुनाव में कौन से चरण में कहां चुनाव होगा, इसकी भी जानकारी आपको दे देते हैं। पहले चरण में 30 नवंबर को 13 सीटों पर वोट होंगे, जिसमें शामिल हैं चतरा, गुमला, बिशनपुर, लोहरदगा, मनिका, लातेहार, पांकी, डाल्टनगंज, विश्रामपुर, छतरपुर, हुसैनाबाद, गढ़वा और भवनाथपुर। दूसरे चरण में 20 सीटों पर 7 दिसंबर को मतदान होगा। सीटें हैं बहरागोड़ा, घाटशिला, पोटका, जुगसलाई, जमशेदपुर पूर्वी, जमशेदपुर पश्चिमी, सरायकेला, चाईबासा, मझगांव, जगन्नाथपुर, मनोहरपुर, चक्रधरपुर, खरसावां, तमार, तोरपा, खूंटी, मांडर, सिसई, सिमडेगा, कोलेबिरा। तीसरे चरण में 17 सीटों पर 12 दिसंबर को वोटिंग होगी। सीटों के नाम हैं कोडरमा, बरकट्ठा, बरही, बड़कागांव, रामगढ़, मांडू, हजारीबाग, सिमरिया, धनवार, गोमिया, बेरमो, ईचागढ़, सिल्ली, खिजरी, रांची, हटिया और कांके। चौथे चरण में 15 सीटों पर 16 दिसंबर को चुनाव होंगे। सीटें हैं मधुपुर, देवघर, बगोदर, जमुआ, गांडे, गिरिडीह, डुमरी, बोकारो, चंदनक्यारी, सिंदरी, निरसा, धनबाद, झरिया, टुंडी और बाघमारा। पांचवें और आखिरी चरण में 16 सीटों पर 20 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। इस चरण की सीटों के नाम हैं राजमहल, बोरियो, बरहेट, लिट्टीपाड़ा, पाकुड़, महेशपुर, शिकारीपाड़ा, नाला, जामताड़ा, दुमका, जामा, जरमुंडी, सारठ, पोरहियाहाट, गोड्डा और महागामा। आपको बता दें कि चुनाव के परिणाम 23 दिसंबर को आएंगे। अब हम थोड़ी सी बात पिछले 2014 में हुए विधानसभा चुनाव की भी कर लेते हैं। 2014 में सरकार बनाने वाली एनडीए में भाजपा ने बहत्तर सीटों पर उम्मीदवार उतारे थे, जिसमें से सैंतीस सीट पर उसे जीत मिली थी। वहीं उसकी सहयोगी आजसू आठ सीटों पर चुनाव लड़ी, जिसमें उसने पांच सीट पर जीत दर्ज की और दोनों ने मिलकर गठबंधन सरकार बनाई। हालांकि झारखंड विकास मोर्चा के जीते आठ विधायकों में से छह ने बीजेपी का दामन चुनाव बाद थाम लिया और इस तरह बीजेपी ने झारखंड में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई एवं सीएम रघुवर दास झारखंड की राजनीति में पहले मुख्यमंत्री बने, जिन्होंने अपना पांच साल का कार्यकाल पूरा किया। वहीं 2014 में शिबू सोरेन की सत्तारूढ़ पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा ने उनासी सीटों पर चुनाव लड़ा, जिसमें उनको 19 सीट जीतकर संतोष करना पड़ा है। देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस की बात करें तो उसने बासठ सीटों पर चुनाव लड़ा, जिसमें उसे छह पर ही जीत मिल सकी। हालांकि बाद में हुए दो उपचुनाव में उसने दोनों ही सीटों पर जीत हासिल की है। राजद ने झारखंड में 2014 का विधानसभा चुनाव कांग्रेस के साथ गठबंधन करके 19 सीट पर लड़ा, जिसमें सभी सीटों पर उसे हार का सामना करना पड़ा था। हाल में संपन्न हुए लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने झारखंड के 14 में से 11 सीट पर जीत दर्ज की, तो वहीं उसकी सहयोगी दल आजसू को एक सीट पर जीत मिली है। बीजेपी ने इस बार झारखण्ड विधानसभा की इक्यासी में से पैंसठ सीटें जीतने का लक्ष्य रखा है, लेकिन यह इतना आसान भी नहीं है। सबसे पहले जब 2014 में यह विधानसभा चुनाव हुआ था तो प्रचंड मोदी लहर के बावजूद भाजपा को मात्र सैंतीस सीटों पर ही जीत हासिल हुई थी। इसके ठीक पहले जब लोकसभा का चुनाव हुआ था तब पार्टी ने 14 में से 12 सीट जीत ली थी, लेकिन विधानसभा चुनाव में इसे मात्र सैंतीस सीटें ही मिल पाई थी। इससे साफ जाहिर होता है कि यहाँ के मतदाताओं का रुख लोकसभा और विधानसभा में अलग ही होता है। साथ ही भाजपा पर पाँच साल का एंटी इनकम्बेंसी का खतरा भी मंडरा रहा होगा, इसको भी ध्यान में रखने की जरूरत है। लेकिन इतना तो जरूर कहा जा सकता है कि झारखण्ड विधानसभा चुनाव 2019 काफी दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि यहाँ बीजेपी अपने सत्ता को बचाने के लिए भरपूर कोशिश करती दिख रही है, वहीं जनता से जुड़े कुछ बुनियादी मुद्दे उसके खिलाफ एक माहौल भी बनाते दिख रहे हैं। और चुनाव पूर्व बने JMM, कांग्रेस एवं राजद के महागठबंधन निश्चित तौर पर उसे कड़ा मुकाबला देने वाले हैं। अब देखना होगा कि विपक्षी गठबंधन के खिलाफ इतिहास का सहारा लेकर चुनाव लड़ने वाली BJP इस बार झारखंड में बने महागठबंधन के सामने अपनी सत्ता को बचाने के लिए क्या रणनीति बनाती है। झारखंड के विधानसभा चुनाव में आगे क्या समीकरण बनते हैं और जनता का झुकाव ज्यादा किसके तरफ होता है, इस पर भी अपडेट हम आपको Bihari news के माध्यम से देते रहेंगे। देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।